Excelsior News में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं रितेश गुप्ता। दर्शकों, जैसे कि हम सब जानते हैं कि Jammu ज़ू जो है पूरी तरह से जो है ओपन हो चुका है और हमारे आम जनता जो है अब Jambu ज़ू जो है वहां पर जानवरों को देखने के लिए वहां पर जाती है। लेकिन मांडा डियर पार्क की बात करें तो यहाँ पर भी जो है हज़ारों की संख्या में जो है यहाँ पर लोग आते थे, टूरिस्ट आते थे और यहाँ पर जानवरों को देखते थे। लेकिन जिस तरह से मांडा डियर पार्क की बात करें, मांडा डियर पार्क से जितने भी जानवर हैं उन्हें Jambu ज़ू में शिफ्ट कर दिया गया है और यहाँ पर जो है केवल और केवल रेस्क्यू किए गए जानवरों को रखा जा रहा है। लेकिन आज भी जो है लोग यहाँ पर विजिट करते हैं और कहीं ना कहीं निराशा जो है उनके हाथ लगती है। लोगों का यही कहना है कि मांडा डियर पार्क को जो है पुणे से शुरू किया जाए। पिछले साल 15 अगस्त से मांडा डियर पार्क आम लोगों के लिए बंद कर दिया गया था। Jambu ज़ू खुलने के बाद मांडा डियर पार्क को Central Zoo Authority of India के दिशा निर्देशों का पालन करते हुए बंद किया गया था। मांडा डियर पार्क में रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान बचाकर लाए गए वन्य जीवों को यहां रखा जा रहा है, जहां आम लोगों को मांडा डियर पार्क में प्रवेश करने की अनुमति नहीं है। हालांकि इससे सटे चिल्ड्रन पार्क में आम जनता निःशुल्क प्रवेश कर सकती है। मांडा डियर पार्क से हर वर्ष विभाग को 40 से 50 लाख रुपए का राजस्व प्राप्त होता था और पीक सीजन में तकरीबन 2000 लोग मांडा पहुंचते रहे हैं। मांडा डियर पार्क आम जनता के लिए उन्नीस सौ तिरासी में खोला गया था ताकि लोग वन के साथ साथ वन्य जीवों का भी नजारा ले सकें। मांडा में महज वन्य जीवों का rescue center ही है, लेकिन लोगों का कहना है कि मांडा डियर पार्क को लोगों के लिए खोल देना चाहिए।
जो Jambu Zoo खोला, जो welcome step है गवर्नमेंट का, मगर जो Manda Zoo है जो ये नियरेस्ट पड़ता था सिटी के लोगों को, अब जो क्योंकि वो उतना दूर नहीं जा सकते हैं, अब यहाँ पर इन्होंने जो रेस्क्यू किए हुए जानवर रखे हैं, मगर यहाँ भी इनको ऐसी सुविधा देनी चाहिए ताकि इसको पूरा क्लोज़ कर दिया इन्होंने, ताकि जो जहाँ लोकल लोग हैं वो यहाँ पर आ सकें, क्योंकि वो वहाँ पर दूर पड़ता है उनको Jambu Zoo, क्योंकि ये पास पड़ता था यहाँ जो विसिनिटी में उनको पास पड़ता था लोगों को। अब गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट है कि इसको भी खोले ताकि जो नज़दीक में जो लोग रहते हैं वो यहाँ पर आए और यहाँ पर भी इनको कोई ऐसे प्रोविज़न रखना चाहिए। चलो टिकट रख दो गवर्नमेंट को कोई कुछ ना कुछ, और उससे रेवेन्यू भी जनरेट हो जाएगा गवर्नमेंट को। इसको हम इसलिए पुरजोर डिमांड करते हैं इस, इस Manda Zoo को दोबारा से ये चालू कर दें।
जी सर, ये बिल्कुल ओपन करना चाहिए, क्योंकि अभी भी मैं आया यहाँ पर तो देखा कि काफ़ी तादाद में यहाँ पर लोग आ रहे हैं और लोगों को पता ही नहीं है भाई ये यहाँ से शिफ्ट हो चुका है। और जानवर भी हैं, पार्क भी है, सभी कुछ है, सिर्फ गेट बंद कर दिया गया है। और ख़ासकर ये सिटी के लोगों के लिए बहुत ही और जो आजकल छुट्टियाँ पड़ी हुई हैं बच्चों के लिए एक मनोरंजन का यही बड़ा बहुत बड़ा साधन है और इसे सरकार को चाहिए कि इसके ओपन कर दिए जाए और जो सिटी के लोग हैं वो जहाँ पर आ जाएँ वो बहुत जो नया बनाया है वो बहुत दूर पड़ता है और बहुत कॉस्टली पड़ता है लोगों को और पता ही नहीं लगता वो कहाँ पर है। इसलिए इसे तत्काल भाव से इसको ओपन करना चाहिए, क्योंकि खाली गेट ही खोलना है इनको, बाकी जहाँ पर जो जानवर वगैरह वो भी है, वो पार्क भी है, सभी है वो, और ऐसे बंद करके जो खंडर बन जाएगा और इसको जल्द से जल्द इसे ओपन करना चाहिए।
पहले तो हम यहाँ आते थे, टिकट भी लगती थी यहाँ, तो बच्चे भी साथ आते थे तो देखते थे जानवर वानवर यहाँ सब, टाइगर मतलब जो भी जानवर हैं सारे देखते थे।
जो भी जानवर है,
अब इन्होंने शिफ्ट किया, वो दूसरी जगह किया है, यहाँ से Jammu ज़ू यहाँ से शिफ्ट किया है।
Jammu ज़ू।
तो यहाँ पे अभी जो रेस्क्यू जानवर वहाँ से लाते हैं तो वो यहाँ पे रखते हैं, तो इन्होंने ये बंद किया हुआ है। तो हमारी गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट है कि यहाँ पे भी खोले, तो यहाँ पे भी ये जो आते हैं मतलब जो श्रीनगर से आते हैं उनको यहाँ से फिर थोड़ा दूर पड़ता है, यहाँ पे नज़दीक है, यहाँ पे आएंगे वो भी देखेंगे, तो ये होना चाहिए।
देखिए, Jambu ज़ू जब बना तो उसके पीछे यही बेसिकली थॉट था कि जो मांडा डियर पार्क है बहुत छोटा है साइज़ में और सी ज़ेड ए की गाइडलाइन के अनुसार नहीं है, इसलिए Jambu ज़ू की लोकेशन आइडेंटिफाई की गई और उसको अभी जैसे आप जानते हैं कि तैयार करके पब्लिक के लिए ओपन किया गया। और जब ये ओपन हो गया तो उसके बाद मांडा डियर पार्क जो है इसको अब rescue centre C Z A ने अप्रूव करा हुआ है। rescue center में बेसिकली पब्लिक की एंट्री अलाउड नहीं होती है, तो इसलिए हमने अभी इसको पब्लिक के लिए क्लोज रखा हुआ है।
तो जैसे कि यहाँ पर अगर जानवर हैं तो पब्लिक के लिए ओपन कर सकते हैं हम या नहीं कर सकते?
देखिए, नहीं कर सकते हैं क्योंकि यहाँ वो जानवर रखे जाते हैं जो इंजर्ड हैं, जो स्ट्रेस्ड हैं, जहाँ कहीं से रेस्क्यू करके लाए गए हैं और वो कुछ फेज़ के लिए यहाँ रखे जाते हैं। अगर हम पब्लिक को अलो करेंगे तो एनिमल ज़्यादा स्ट्रेस में आ सकता है, उसकी ट्रीटमेंट में कुछ इश्यूज़ आ सकते हैं। तो इसलिए वैसे ही सी ज़ेड ए की गाइडलाइन है कि पब्लिक को rescue center जो ओपन नहीं रखने चाहिए हमें, तो उसी के लिए हमने ये फिर डिसाइड किया था गवर्नमेंट ने कि मांडा डियर पार्क को जो है उसको एज अब क्योंकि ये rescue center है इसलिए पब्लिक को यहाँ अब अलो नहीं किया जाएगा। हाउएवर हमने जो हमारा पार्क एरिया था जहाँ पब्लिक आके बैठती थी उसको पब्लिक के लिए ओपन रखा है। वो विदाउट एनी कॉस्ट या पेमेंट के बिना फ्री है, वो पब्लिक यहाँ आके आराम से दिन को बैठ सकती है और फिर वो अपने जा सकते हैं किसी भी काम के लिए।
तो क्या इन फ्यूचर जो है कुछ ऐसा प्रपोजल बन सकता है कि यहाँ पर जो है मांडा डियर पार्क को जो है शुरू पुनः किया जा सकता है?
देखिए, अभी तो स्कोप नहीं है ऐसा क्योंकि ये rescue center है, तो मैंने आपको जैसे पहले बताया कि rescue center में पब्लिक की एंट्री अलाउड नहीं होती है, तो अभी तक तो चांसेस नहीं है कि हम इसको ओपन करेंगे पब्लिक के लिए, बट फ्यूचर का देखते हैं क्या होगा।
हालांकि लोगों का यही कंसर्न है कि मांडा डियर पार्क को जो है पुनः शुरू किया जाए। यहाँ पर जो है जानवर रखे गए हैं, लेकिन यहाँ पर केवल वही जानवर रखे गए हैं जिनको रेस्क्यू कर कर लाया जाता है। और ऐसी गाइडलाइन है कि जहाँ पर रेस्क्यू किए गए जानवरों को रखा जाता है वहाँ पर पब्लिक की एंट्री नहीं होती है। इसलिए जो है मांडा डियर पार्क को जो है फ़िलहाल ओपन करने का कोई भी प्रपोजल नहीं है। लेकिन आम जनता की बात करें तो आम जनता का यही कंसर्न है कि लोगों के लिए जो है इस पार्क को खोल देना चाहिए। फिलहाल करण सिंह और मुझे यानी कि रितेश गुप्ता को दीजिए इजाज़त और आप देखते रहें Excelsior News.